Hello you busy mommies and daddies, कैसे हैं आप? Welcome to Parentopedia, with me Poonam Hegde अब हमने बहुत सारे विडियो बनाए है जीरो मांथ से लेके, नाइन मांथ ओल जो बच्चे है उनके developmental milestones क्या होने चाहिए उनके लिए किस तरह की किताबी खरीदनी चाहिए उनके demo links भी हमने शेर किया है I hope it was valuable for you all आज हम बात करने वाले हैं देड़ साल तक के जो बच्चे है उनके developmental milestones को अच्छी तरह से पार करने के लिए किस तरह की किताबी खरीदनी चाहिए So, let's get started चली बात करते हैं developmental milestones के बारे में अब आपका जो बच्चा है वो 18 months complete जब करता है तो कुछ ऐसे developmental milestones है जो उसने पार करने चाहिए What are they? See, physical development की बात करें तो doctor के frequent visits के थरू उनके guidance के थरू आपको physical development समझ में आता है कि आपका बच्चा किस हद तक उसके gross motor skills develop हो चुके है height, weight and all मगर कुछ ऐसे developmental milestones है जो आप books के द्वारा भी develop कर सकते हो What are they? The first thing is the language skills of your child The second is the emotional and social skills of your child And the third and very important is cognitive skills याने उस बच्चे की learning और thinking capacity जो thinking skills है वो भी आप books के तुरू develop कर सकते हो तो चलिए इन developmental milestones को थोड़ा सा detail में जानते before we jump into book recommendation for your child By the time आपका बच्चा जो है अठारा महने का होता है तो कुछ ऐसे language skills improvement आप देखेंगे वो क्या है आप देखेंगे कि आप अब तक आपने जितरी भी मैनत किये है vocabulary books को पढ़ाने की तो वो suddenly उस words को जो है वो pick up करने लगता है अगर आप आपल कहते हो तो बोलेगा आप आप या डॉक बोलेगा तो आप बोलेगा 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 तो इस तरह की sounds है speech like sounds है या कुछ words है minimum 10 to 25 words जो है वो 18 मैने तक डेवलप कर लेते हैं वो बात कर लेते हैं they will also tend to repeat the words that they have heard कहीं पे भी आप अगर उनने कुछ प्रशन पूछते हो तो वो आपको respond करेंगे अगर कोई चीज उन्हें पसंद नहीं है तो they will express that distaste by shaking their head or by saying no तो कुछ basic words जो है वो आपका बच्चा कहना शुरू कर देता है like mama, papa, dada या आपने जो भी किताबों में उन्हें बताया हुआ है तो वो उसे use करना शुरू कर देते हैं तो ये books में invest करना है तीन categories को divide कर रही हो आज की video में values, vocabulary and habits चले पहले बात करते हैं vocabulary की जैसे मैंने कहा था कि language skills को develop करना है तो vocabulary के जो किताब है जो आप पहले पढ़ा रहे हो उसे धीरे धीरे उसे continue करें previous video में मैंने set 1 and set 2 के बारे में बात किया था my first vocabulary my first library book के बारे में तो आप उसे continue कर सकते हो vocabulary books के लिए एक बहुत ही अच्छी किताब मुझे एक toy store में मिली कई बार ऐसे लगता है मुझे कि हमें हर बार online shopping करने की जरूरत ने है कभी-कभी just walk to a toy store and you'll be amazed की किताब है कितनी अच्छी-च्छी होती है वहाँ पर भी तो मैं दो चीज के बारे में बात करूँगी पहले तो ये एक vocabulary किताब है it is called as all-in-one vocabulary book इस बुक की beautiful चीज ये है कि ये बुक लंबे समय तक चलेगी आपका बच्चा पांच साल तक भी होगा तब भी आप इस किताब को यूज कर सकते हो अब इसमें क्या क्या information है इसमें वो सारे information है जो एक vocabulary किताब में होना चाहिए fruits, vegetables, shapes, colors basic community helpers कौन होते है, service करने वाले लोग कौन होते है आपके आज सपास तो ABC, 123 इसका information है and the beautiful thing is इसमें 12 खडी है इसमें 12 खडी है इसमें हिंदी की rhymes है and इसमें short stories है इसमें nursery rhymes है of course इसके जो volume है वो बहुत कम है आप अगर देखेंगे कि स्टोरी बुक में बहुत सारे stories होते है लेकिन इसमें एक दो एक दो short stories दी गई है जो आप अपनी बच्चे को अभी शुरुआत में दिखा सकते हो and इसमें actions है good manners, good habits क्या होने चाहिए तो जिसमें मैंने कहा था values, vocabulary and habits ये इसका जो पूरा मिशरन है वो इसमें दिया गया है and the beautiful part is इसमें आपके जो festivals है या places of worship है उसके बारे में जानकरी दिये है अगर आपका बच्चा दीरे-दीरे आपको लगता है थोड़ा सा टेकी है होने लगते है दीरे-दीरे computer peripherals के बारे में भी information दिया गया है stationaries के बारे में that's why this is called as all-in-one so go to a toy store and find out if you can find such a book ये online पर भी मिलेगा but of course जिस पर price है वो differ करेगा ये तो मुझे महज 120 रुपे में मिली है can you believe it इतना valuable चीज एक सो बीस रुपे में मुझे मिला है और इसके साथ-साथ by the time your child gets 18 months old your child should be able to do certain things जैसे point on something which is interesting जैसे मेरी जो बेटी है वो जब भी हमारे जो गार्डन है वहां पर बड्स देखती है तो वहां पर वो बोलती है चीकर बोलती है के मामा बच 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 तो इस तरह की जो recognition है या point to body parts where is your eyes तो they will you know tend to point at the body parts तो इस तरह की जो skills है वो develop होने चाहिए आप यह भी देखेंगे कि कुछ घर के जो ordinary चीजे है जैसे brush है, toothbrush है, toothpaste है, chair है, spoon है इसका इसका इस्तमाल कैसे होता है वो उन्हें समझने लगता है इसलिए आप देखेंगे कि they will tend to pretend feeding their dolls या कई बर खाना काते हो कि आपको खाना खिलाने लगेंगे तो इस तरह की जो skills है वो develop होने लगते है 18 months के होने तक आप बच्चों में कुछ ऐसी skills भी देखेंगे जहां पे they tend to enjoy playing musical instruments इसलिए ये एक अच्छा समय है कुछ musical toys में इन्वेस्ट करने का यानि by the time they turn one आपने musical toys जो है वो इन्वेस्ट किया ही होगा साती साथ 10 month old जब बच्चा आपका हो जाता है तब vocabulary books के साथ-साथ कुछ एक interesting charts भी होते है जैसे मैं जब एक toy store में गई थी तो मुझे बहुत ही interesting लगा ये chart आप देखेंगे के इसमें बहुत सारे pictures है इन pictures में ABCD भी है और साथ-साथ में ABCD के letters और साथ-साथ में words जो है वो इस pictures में दिये गए है आप इंट्रस्टिंग पार्ट अबाउट इस पिक्चर इस ये जो चार्ट है इसमें इस तरह का speaker लगा हुआ है और ये speaker के through कुछ sounds develop होते है जैसे यहां sensors दिये गए है तो जैसे ही आप इसे on करते हो इसको जैसे ही आप on करते हो तो ये activate हो जाता है और आप अपने बच्चे को ही point कराना सिखा सकते है कि 1 2 3 4 क्या है या A4 क्या है B4 क्या है मैं आपको एक example देती हूँ this is the vocabulary chart जो आप अपने बच्चों को इंटर्ड्यूस कर सकते हो इसमें एक साल का जब बच्चा हो जाएगा तब इसे और ज्यादा आप इंट्रस्टिंग्ली खेल सकते हो ये जरूरी नहीं है कि आप बाकी चीजों को भी सिखा सकेंगे but it's just a press and play kind of chart जिसमें आपको एक power button दिया गया है इस तरह से and then you have those options जैसे पहला option है इसमें एक music का option दिया गया है and then you can play any music and then there is words and letters का option press and listen a, b, c, one, two, three, four okay and then you have words option press and listen a, bird, car, dog इस तरह से अलगलग words दिया है then you have an interesting find the letter G जिसका आप letters को find the next जिसका आप letters को find the letter M M, good job you found the letter M let's play can you find the word pig pig,ढ़ एक मृ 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 it's a hand press the last Ko ahh! हन.. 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 हन.... Where is bird? B for bird Dog that.. Bird and dog सब्सक्राइवस को हम करते हुए इसकी जिम्मेदारी आप पर होती है जैसे ही 7 months का हो जाता है बच्चा या 10th month पे आप शुरू कर सकते हो If you feel कि आपका बच्चा जो है उस वक्त इतना ready नहीं है rhyming के लिए इतना interest नहीं देता है तो आप 10 month old जो बच्चा है उसको आप nursery rhymes जो है वो आप पढ़ा सकते हो अब आप बोलोगे कि 10 month old बच्चे को nursery rhymes, बाबा, ब्लाक शेप, ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार में कैसे सिखा हो बहुत सिंपल है बुक्स को introduce कीजिए and when you are feeding her जब आप उसे खाना खिला रहे हो please television दिखाते हुए खाना मत खिलाइए एक trick जो मैं अपने बच्चे के साथ यूज़ करती हूँ वो ये है कि initially मैंने इस book के किताब के through उसे nursery rhymes बता दिया था and धीरे-धीरे जब भी हम खाना खाते थे तो I used to show this book एक हाथ में and you know I would keep it in a tray और उसको खाना खिलाती थी तिरे-धीरे मैंने note कि वो जो है book mess कर रहे थी so I started humming that sound you know and मैं गाना गाती थी उसके साथ साथ nursery rhymes वो गा कर उसे खाना खिलाती थी और वो धीरे-धीरे आप देखोगे कि जैसे ही आप समय बितेगा तो यह जो nursery rhymes वो धीरे-धीरे वो खुद पिक अप करते है I had tried a lot of nursery rhymes like old MacDonald had a farm यह उसका basic यह उसका favorite राए because you know there you can use animal sounds and आप उसे खाना खिलाते-खिलाते एक बहुत ही engaging way में उसे खाना खिला सकते हो और उसके mind में vocabulary भी जो है वो बिल्ट-इन होता जाएगा तो nursery rhymes जो है वो आप शुरू कीजिए either you can start it in your 7th month या फिर आप 10 month old जो है कई बच्चे जो है वो early learner होते है तो वो 7 month में ही pick up करना शुरू करते है and there are few kids जो शायद इतना interest ना दे तो मेरी बेटी को मेने 10th month में start किया था that will help to build a lot of you know vocabulary skills as well so try introducing that and this will help to build the cognitive skills of your child and by the time they are 18 months you'll see that you know temper tantrums जो है वो साथ से लेखे अठारा महने तक जो है वो जारी रहता है तो इसमें दो चोईस है either you keep shouting at them right and showing your expressing your anger will only make them angry and you will develop aggressive child या फिर थोड़ा सा smart बनिये और patience रखिये tantrums through करेंगे काफी काफी बच्चों को लंबा समय लगता है उनको धीरे-धीरे story books जो है उसके थुरू आप उनका जो temper tantrums है उसे कम कर सकते हो अब यहां पर मैं बात कर रही हूँ हमारे थर्ड पॉइंट की याने habits को कैसे develop किया जाए इस वीडियो की शुरूआत में मैंने बात किया था कि vocabulary, values and habits यह तीनों चीज़ों जो develop करना जरूरी है बुक्स के थुरू तो यह जो मैं story books को आपको जो recommend कर रही हो यह आपको values अच्छे values क्या है वो बच्चों को समझाने में मदद होगा और अच्छी आदितों इन किताबों में आपको बहुत ज्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूतनी है यह बहुत पतली-पतली किताबे होती है इसमें बहुत सारे stories है आपको paragraph को read करने की ज़रूतनी है आपने story पढ़ लिया आपको समझ में आ गया तो हर बार जब आप pictures दिखाते हो तो उन्हें आप पिंग कैसे character है वैसे pepper is a character and इसमें pepper की journey दिखाई गई है कि pepper जो है जब किसी birdie party में जाता है तो वो कैसे behave करता है और कैसे behave करना चाहिए क्या polite words होते है वो इस book series में आप उसे बता सकते हो यह बहुत पतली-पतली किताबे है इसमें बहुत सारे series है जो आप use कर सकते हो खेर मैंने किशा के लिए when किशा turned 10 month what I did is I used to show her books related to you know how to eat at the table या इसमें ऐसा भी दिया है कि pepper throws a tantrum तो जब pepper tantrum throw करता है तो उसे उसके जो ममी है या पापा है उसे कैसे manage करते है there are beautiful things जैसे मैं आपको बता दू कि अभी शुरुआत मैं मैंने इशु के लिए इशु के लिए क्या लिए पैपर लॉन्स गुड हाबिट्स okay so this is also a then you know pepper wants too many toys जैसे एक एक कहानी है जहाँ पे पेपर जो है वो toy store में जाता है वो shopping mall में जाता है और वहाँ पे उसे हर तरक की toys टहिए तो how the mother handles the situation और उसे क्या सीख मिलती है वो इन short stories में दी गई है इसका एक छोटा देम है and ये book series है moral stories के बारे में ये जो moral stories है ये बहुत ही पतली-पतली किताब है और इसमें pictures दिये गए है and जरूरी नहीं है कि आपको word-to-word सब पढ़ना है आपने कहानी समझ ली तो आपको बस pictures को narrate करते जाना है enactment के थरू मैं अबने बच्ची को ये एक जो किताब है ये हमेशा रात को सोते होग पढ़ाती हो it is called as capsular and the monkeys तो this is about a capsular बहुत ही famous कहानी है जो सभी को पता है who is resting under a tree and जब मैं ये किताब पढ़ाती हूं तो मैं उसे बहुत सारे actions के तुरू बताती हूं आप देखेंगे कि जैसे आपना body language होता है दिरे दिरे वो copy करने लगते है दो-तीन बार किताब पढ़ाने के बाद मैंने किशा में भी ये देखा है कि the moment I show her a picture and I say that you know then the capsular threw the hats on the ground तो किशा भी उसको ऐसे निकाल के फेकती है ऐसे action दिखाती है तो जिस तरह से आप act करेंगे they imitate it तो जैसे ही 9th month होता है 10th month होता है your child observes a lot so this is one very good technique to improve their emotional skills their language skills as well as their cognitive skills as well तो ये किताब आप introduce कर सकते हो short stories के mathemsi if you do not want to invest in long story books because बच्चों में patience भी नहीं होता the moment आप 4-5 page पलटते हो उसके बाद वो कुछ और किताब धुनने लगते है तो आप जो है इस तरह के पतली किताब को invest कर सकते हो ये उनको भी दे सकते है the only challenge that I have with this book is this is not like a board book तो ये आसानी से फाड सकते है आपके बच्चे तो ध्यान रहे कि इसे बढ़ाते हो कि आपका ध्यान सबसे ज़्यादा होना चाहिए और इसके साथ साथ आप short stories के अलावा ऐसे कुछ stories है इसे भी introduce कर सकते हो now this talks about moral values this talks about habits right तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं this is about a big bad bully bunny okay तो जो सताता है उसमें वो जो family है वो उसे कैसे manage करते है उसके बारे में ये कहानी है और ये जब मैं आपको ये जब मैं इशू को पढ़ाती हूं तो बड़े हैं excitement के तुरू enthusiastically में पढ़ाती हूं इसका एक read करने वाला demo video जो है वो मैं share कर दूंगे आज का वीडियो आपको कैसा लगा है comment section पर जरूर लिखे and yes please like comment share and subscribe our channel until then stay blessed stay empowered and yes happy parenting कर दो